उस देश से अब हमारी दुश्मनी होती दिख रही है जहाँ सबसे ज्यादा भारतीय जाते हैं। बात हो रही है कनाडा की, जो दावा तो दोस्ती का करता है लेकिन जली कटी बातें करने से बाज नहीं आता। खालिस्तानी कनेक्शन की बात पर चिंगारी तो कई दिनों से सुलग रही थी, लेकिन मंगलवार की सुबह आग भड़क गई। भारत और कनाडा दोनों ने राजदूतों को अपने अपने देश से निकाल दिया है। यह लड़ाई विश्व मंच पर जाती दिख रही है। मंगलवार की सुबह कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने भारत पर सिख नेता की हत्या का आरोप लगाया। संसद में कहा कि भारत सरकार के एजेंट्स ने जून में कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया में सिख समुदाय के नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या की थी। ट्रूडो ने यही बात तब भी कही थी जब वह जी ट्वेंटी समिट में हिस्सा लेने भारत आए थे। उस कार्यक्रम के दौरान भी ट्रूडो का बर्ताव अजीब सा था। उनका विमान खराब हो जाने के बाद भारत सरकार ने उन्हें जब अपने विमान से घर भेजने की पेशकश की तो उन्होंने बात ठुकरा दी। बाकी विदेशी मेहमानों के जाने के दो दिन बाद घर गए। दो दिन तक भारत में ही रुके रहे। इस जिद पर अड़े थे कि अपने ही विमान से घर जाऊँगा। खुलकर तो कुछ नहीं बोले, लेकिन सुरक्षा कारणों का इशारा कर रहे थे। कनाडा की बढ़ती बेरुखी के बाद भारत सरकार ने भी खरी खरी सुनाई है। कहा कि कनाडा की तरफ से लगाए गए सभी आरोप बेबुनियाद हैं। इस तरह के निराधार आरोप खालिस्तानी आतंकवादियों और चरणपंथियों से ध्यान भटकाने की कोशिश है। इन्हें कनाडा में पनाह दी गई है और ये भारत की अखंडता के लिए खतरा है। इसके अलावा भी भारत सरकार ने कनाडा पर कई आरोप लगाए हैं। ट्रूडो इस बात पर अड़े हुए हैं कि हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में सहयोग देने के लिए भारत सरकार पर दबाव बनाएँगे। कह रहे हैं कि कनाडा की धरती पर किसी नागरिक की हत्या करवाने में विदेशी सरकार का शामिल होना हमारे देश की संप्रभुता का उल्लंघन है। कनाडा में रहने वाले सिखों की बड़ी आबादी भारत की इस हरकत से नाराज है। वे अपनी सुरक्षा को लेकर डरे हुए हैं। हमारे देश में 14 से 18 लाख के बीच भारतीय मूल के नागरिक हैं। इनमें से 80 फीसद सिख हैं। भारत और कनाडा की सरकारों में बढ़ती ये तल्खी आम लोगों के लिए भी परेशानी बन सकती है। ऐसी खबरों के लिए फॉलो करते रहिए the fourth.